उत्तर प्रदेश जिला बरेली में कोरोना संक्रमित युवक के घर से मिले 5 कोरोना पॉजिटिव स्वास्त विवाग में मची खलबली आपको बताते चले की नौएडा से वापस आए बरेली के सुबाश नगर के युवक में कोरोना संक्रमन की पुष्टी के बाद अब उसके पांचों परिजनों में भी संक्रमन की पुष्टी हुई है मंगलवार सुबा करीब 6 बजे आई रिपोर्ट के मुताविक युवक की माता पिता भाई पत्नी और बहन के सेंपल पॉजिटिव पाए गए है इससे स्वास विवाग में हरकंप मचा हुआ है बतादे की नगर निगम की ओर से सुबाश नगर की कॉलोनी गली संख्या एक को सैनिटाइज किया जा चुका है प्रशाशन ने संक्रमितों के घर पर नोटिस भी चस्पा किये है और पूरे परिवार को निजी अस्पताल में कॉरेंटिन भी किया है साथ ही सुबाश नगर में कीट नाशकों का शिरकाव भी किया गया है इसके अलावा सुबाश नगर छेतर में समेद शहर के अने अलाकों में रहने वाले करीब 14 परिजनों को होम कॉर्टिन किया गया है वहीं अब परिजनों की रिपोर्ट आने के बाद यह जाच जाएगी कि उनके परिजन कहां कहां गए किन किन लोगों से मिले और उनके घर में कौन कौन आया इसके लिए स्वास विवाग ने आज सुबाश नगर छेतर में अपनी टीमें भेज कर लोगों से जानकारी ली खबर लिखे जाने तक कोई भी नया व्यक्ति ट्रेस नहीं हो सका निजी अस्पताल में भरती युवक के परिजनों से संबंदित मामलों पर जानकारी ली जा रही है जो भी उनके संपर्क में आया था उन सभी को कौर्टीन करने के निर्देश दिये जाएंगे इनकार करने पर उनके उपर कारवाही भी की जा सकते